हेलो फ्रेंड, मैं Brajesh Kumar official YouTube channel G O V T यानी Government jobs for you में आज का वीडियो सरकारी नौकरी से संबंधित है और इस वीडियो में टोटल यानी कुल 16 पद के बारे में बताने वाले हैं। जो 16 पद हैं असिस्टेंट के लिए आवेदन आमंत्रित हैं, यानी जूनियर असिस्टेंट और असिस्टेंट, यानी जो दोनों पद हैं जूनियर असिस्टेंट के लिए आवेदन आमंत्रित हैं, यानी जूनियर पर्सनल असिस्टेंट और जूनियर असिस्टेंट का पद है। अब हम बात करें कि यह जो वैकेंसी है 100% सरकारी नौकरी है, एक अच्छी वैकेंसी है। तो सबसे पहले बात करते हैं कि जूनियर असिस्टेंट के लिए जो पद हैं, इस पद के लिए जो सैलरी है 25,500 से लेकर इक्यासी हज़ार एक सौ रुपये पर मंथ है। कुल 10 पद पर आवेदन आमंत्रित किया गया है, जिसमें जनरल में 6 पद हैं, ओबीसी में 2 हैं और एसटी में 2 पद हैं। इस तरह से जूनियर पर्सनल असिस्टेंट के लिए टोटल 6 पद हैं, जनरल में 4 पद हैं, ओबीसी में 1 है, एक पद एसी में है और सैलरी है 25,500 से लेकर इक्यासी हज़ार एक सौ रुपये। एक अच्छा वैकेंसी है, यदि आप अप्लाई करना चाहते हैं तो यह वीडियो आपके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण होगा। अब मैं बात करूं इस पद से रिलेटेड सिलेक्शन प्रोसेस। बार बार हमारे पास कमेंट आता है कि सर सिलेक्शन प्रोसेस क्या है, तो यहाँ पे एक लिंक दिया है, इस लिंक पे आपको क्लिक करना है। जैसे ही क्लिक करेंगे तो सिलेक्शन प्रोसेस की डिटेल जानकारी यहाँ पे ओपन हो जाएगा। और एक्चुअली मैं बता दूं कि जो जूनियर असिस्टेंट का पद है यह रिटन टेस्ट और कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट के आधार पर सिलेक्शन होगा। डिटेल जानकारी आपको इस लिंक पे मिलेगा। इस पद के लिए क्वालिफिकेशन की बात करें तो किसी भी मान्यता प्राप्त विश्वविद्यालय द्वारा घोषित 60% अंक यानी टेन दस में से 6.32 CGPA होना चाहिए आपके मास्टर डिग्री में, यानी ग्रेजुएट में मिनिमम फर्स्ट डिवीजन है जो, और जो CGPA है 6.32 टेन में से यानी 10 में से 6.32 होना चाहिए। इसके अलावा अदर डिटेल जानकारी है, तो इसके अलावा अदर जो डिटेल जानकारी है यानी पूर्व अपेक्षित शर्तों के साथ स्नातक विश्वविद्यालय द्वारा निर्दिष्ट पाठ्यक्रम निर्धारित अवधि के अंदर पूरा किया गया हो और कंप्यूटर का मतलब कंप्यूटर का अच्छा ज्ञान होनी चाहिए, proficiency in the use of computer है इस पद के लिए। जूनियर पर्सनल असिस्टेंट के लिए जो क्वालिफिकेशन है मास्टर डिग्री यानी सॉरी ग्रेजुएशन में 60% अंक होना चाहिए और CGPA है 10 में से 6.32 होना चाहिए। इसके अलावा अदर डिटेल जानकारी में अभी जो मैं ऊपर बताया हूँ वही डिटेल जानकारी है। इसके अलावा हिंदी टाइपिंग है जिसमें मिनिमम टाइपिंग स्पीड 60 word per minute English stenography पे है और proficiency in the use of computer qualification है। यदि ये क्वालिफिकेशन आपके पास नहीं है तो दूसरा क्वालिफिकेशन का ऑप्शन भी है कि फर्स्ट डिवीजन तो बैचलर डिग्री यानी डिप्लोमा इन कॉमर्शियल या सेक्रेटरियल प्रैक्टिस से रिलेटेड भी फर्स्ट डिवीजन है और CGPA और कंप्यूटर से रिलेटेड जानकारी जो बताया था वही है। तो ये सब जानकारी है तो आप अप्लाई कर सकते हैं। सिलेक्शन प्रोसेस में written test, computer based test के आधार पर आपका सिलेक्शन होगा। एक अच्छा वैकेंसी है यदि आप अप्लाई करना चाहते हैं तो। यह जो वैकेंसी है इसरो में है और इसरो में हर कोई नौकरी करना चाहता है। इसरो की एक संस्था है अहमदाबाद में जिसको फिजिकल रिसर्च लेबोरेटरी के नाम से जानते हैं, तो यहीं पे आवेदन आमंत्रित किया गया है। एज लिमिट जो है 31 मार्च 2024 तक काउंट करना है, जो 18 से लेकर 28 साल का एज लिमिट होनी चाहिए। अधिकतम 33 वर्ष इसमें रखा गया है। एज लिमिट जो है 33 साल अधिकतम है।
और कैटेगरी वाइज जो छूट है वो अप्लीकेबल है। जनरल में जो है अधिकतम अट्ठाईस साल है, बाकी कैटेगरी में तैंतीस साल, इकतीस साल जो है वो अप्लीकेबल है। इस तरह से यह आवेदन आमंत्रित किया गया है। सैलरी अदर अलाउंस से रिलेटेड जो डिटेल जानकारी मैं बताया हूँ, सरकारी नौकरी है और सरकारी नौकरी में जो डिटेल जानकारी है जो अभी मैं बताया हूँ। सबसे पहले मैं बात करूँ कि आवेदन शुल्क है सौ रुपये, लेकिन सभी आवेदकों के लिए जो है समान पाँच सौ रुपये एप्लीकेशन शुल्क रखा गया है, जो जिसमें सौ रुपये भी इंक्लूड है। तो इस तरह से आपको एप्लीकेशन शुल्क पे करना है। यदि आप कैटेगरी से बिलोंग करते हैं तो कैटेगरी में चार सौ रुपये एप्लीकेशन शुल्क है जो आपको पे करना है। तो इस तरह से यह आवेदन आमंत्रित किया गया है। एप्लीकेशन फॉर्म फिल करने के लिए आपको क्या करना है कि वेबसाइट पर जाना है, वेबसाइट से एप्लीकेशन फॉर्म फिल करना है। एक अच्छा वैकेंसी है, सोलह पद कम नहीं होता है। यदि सोलह पद सरकारी नौकरी के लिए किसी का भी सिलेक्शन होता है तो बहुत अच्छा है और अच्छी वैकेंसी इसको हम कह सकते हैं। और इस चैनल पर जो वीडियो आप देख रहे हैं ना, इस चैनल पर डेली सरकारी नौकरी से रिलेटेड वीडियो अपलोड की जाती है। तो इसलिए अभी तक आप इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं ना तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लीजिए, जिससे कि अपडेट और नई वीडियो की जानकारी आपको मिलता रहेगा। ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म फिल करना है। एप्लीकेशन फॉर्म फिल करने की अंतिम तिथि इकतीस मार्च दो।